लेकिन सर मैं एक चीज़ और समझना चाहता हूँ कि पूरी दुनिया में इसी कोरोना की लहर है, वैक्सीनेशन हो रहा है, पूरा बाज़ार गर्म है, मेडिकल की फील्ड में रिसर्च हो रहा है, क्या इतने बड़े स्तर पर आपके शब्दों में कहें तो षड्यंत्र है? क्या इसको हम अति में लेके जाके नहीं सोच रहे हैं?
हाँ देखिए, जब आप बोलते हैं पूरी दुनिया में, तो आपके लिए या मेरे लिए या भारत में जितने भी लोग हैं या जो व्यूअर्स देख रहे हैं उनके लिए दुनिया का मतलब क्या है? दुनिया का मतलब है टीवी का स्क्रीन या इंटरनेट। तो, तो जब हम बोलते हैं कि भाई पूरी दुनिया में, तो हमारे लिए दुनिया का मतलब इंटरनेट में जो आपको दिखाई दे रहा है, और इंटरनेट में जो आपको दिखाई दे रहा है वो सारा कुछ सेंसर करके दिखाई दे रहा है। फॉर एग्जाम्पल, ये जो इंटरव्यू अभी आप ले रहे हैं, मैं आपको बता दूं आज से पांच दिन छह दिन के अंदर ये इंटरव्यू भी सेंसर हो जाएगा, उड़ा देंगे, राइट, ताकि लोगों तक ये बात पहुंचे ना। इसी तरह से जो चीजें षड्यंत्र के अलावा है, जो सच को दिखाती हो, वो चीजें उड़ा देते हैं। तो आपकी दुनिया सिर्फ टीवी है।
सब्सक्राइब कीजिए Kumar Shyam यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन भी दबाना न भूलें। नमस्कार। Biswaroop Chowdhury ने जो बात कही थी वो बात सत्य हो गई है। उन्होंने मेरे साथ जो इंटरव्यू किया था उसमें उन्होंने कहा था कि ये वीडियो यूट्यूब उड़ा देगा और आज उस वीडियो को, उस इंटरव्यू को उड़ा दिया गया है। 12 लाख लोगों ने करीब 10 दिन में उस वीडियो को देखा और उस वीडियो को आज यूट्यूब ने हटा दिया है चेतावनी के साथ। और उन्होंने ये कहा है कि कम्युनिटी गाइडलाइंस का आपने उल्लंघन किया है, इसलिए चेतावनी के साथ उड़ा रहे हैं, हटा रहे हैं। और यदि आपने ऐसा बार बार किया तो आपके चैनल पर स्ट्राइक आ सकती है और आपको यूट्यूब पर अवरुद्ध भी किया जा सकता है। अब उस इंटरव्यू में क्या था? इंटरव्यू दरअसल काफ़ी बड़ी संख्या में देखा गया, बहुत वायरल हुआ और लोगों ने मुझ पे भी आपत्तियां की, कुछ लोग सहमत भी हुए। मेरा ये कहना है कि हालांकि यूट्यूब हटा सकता है, यूट्यूब पर उनसे संबंधित Biswaroop Chowdhury से संबंधित अनेक चीज़ें पड़ी हैं, वो यथावत हैं, लेकिन ललन टॉप को जो इंटरव्यू दिया गया था वो भी आज से करीब ग्यारह महीने पहले दिया गया था, वो भी पड़ा है। बहुत से वीडियो पड़े हैं, लेकिन मेरे वाले इंटरव्यू की दरअसल रिपोर्टिंग हुई है बड़े स्तर पर, उसके बाद में ही उसको संज्ञान में लेकर हटाया गया है। करीब 10-12 दिन के बाद में हटाया गया है। हालांकि वो 12 लाख या 13 लाख लोगों तक वीडियो पहुंच चुका था। अब Biswaroop Chowdhury की जो दावे हैं उस इंटरव्यू के अंदर, उनसे मैंने न तो सहमत हुआ, न मैंने ये कहा कि ये जो बात कर रहे हैं उसको माना जाए। देखिए, मैं मेडिकल साइंस का या आपकी फील्ड का जानकार नहीं हूँ, तो आप जो दावे कर रहे हैं आ, मैं बस सिर्फ दर्शकों पे छोड़ता हूँ कि वो तय करें कि आप इनसे सहमत हैं या नहीं हैं, और मैं सहमत हूँ या नहीं वो मेरा व्यक्तिगत मसला है।
इंटरव्यू इंटरव्यू होता है। इंटरव्यू का मतलब ये होता है कि जो व्यक्ति दावा कर रहा है उससे आप सवाल पूछें। और YouTube पर मुझसे बार बार दर्शकों की ये मांग थी कि आप Biswaroop Chowdhury का इंटरव्यू कीजिए, उनसे सवाल पूछिए, उनके दावों को जानने की कोशिश कीजिए। और YouTube पर जो मैंने इंटरव्यू किया था उसमें आपने भी देखा होगा कि मैंने जो आम नागरिक के, आम भारतीय के जो सवाल हैं वो सवाल उनसे उसी तेवर से पूछे थे। उन्होंने जो षड्यंत्र की बातें की थी, मैंने काउंटर क्वेश्चन भी किए कि षड्यंत्र कैसे हो सकता है, आप कैसे इसको कह सकते हैं। हमने उनके दावों को जानने की कोशिश की थी और हम उस देश देश में रहते हैं जहां पर आपको अपनी बात रखने का अधिकार है। आप उससे सहमत हो न हो वो अलग चीज़ है, लेकिन आप अपनी बात तो कह सकते हैं। बात रही अपने YouTube channel की, तो मैं इंटरव्यू तो कर सकता हूँ। इस YouTube के ऊपर आतंकवादियों के इंटरव्यूज़ हैं, रेपिस्टों के इंटरव्यूज़ हैं, बड़े बड़े अपराधियों के इंटरव्यूज़ हैं। तो Biswaroop Chowdhury कोई अपराधी तो नहीं है। कोरोना से संबंधित उनकी एक राय है, उनका मत है, उसके पीछे उनके जो सच्चे हों चाहे झूठे हों उनके तर्क हैं। और इंटरव्यूज़ के माध्यम से वो जानना चाहिए और जानने में कोई दो राय नहीं है। अब अगर कम्युनिटी गाइडलाइंस का उल्लंघन है, वो यूट्यूब अगर वो हटाता है तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है। दरअसल एक साक्षात्कारकर्ता के नाते, एक यूट्यूबर होने के नाते ये तो दुख है ही कि मेरा इंटरव्यू हटा दिया गया, मेरा वीडियो हटा दिया गया। उनकी गाइडलाइन है, मैंने री अपील कर दी है, हो सकता है कि वो वापस पुनर्बहाल कर दे, ना भी करे तो कोई इशू नहीं है। लेकिन कहना ज़रूरी होगा कि इस देश के अंदर अगर आप सरकार की आलोचना करें Twitter पर तो Twitter ट्वीट हटा देता है, Facebook पर रिजाइन मोदी नाम के आप हैशटैग चलाएं तो जो Facebook है वो वो पोस्टें हिडन कर देता है। और यूट्यूब के ऊपर जो परंपरागत बातें हैं उनसे थोड़ी सी बात अलग करे तो यूट्यूब वीडियो हटा देता है। सेम वीडियो ललन टॉप पर पड़ा है, जो प्रश्न मैंने पूछे थे वही प्रश्न सौरभ द्विवेदी ने पूछे थे, वही ललन टॉप पर पूछे गए हैं, वो वीडियो पड़ा है। और मैंने भी बाकायदा उस वीडियो के अंदर ये कहा था कि ये इनके दावे हैं, आप सहमत हों या न हो वो आप पर हैं, मैं सहमत हूं या नहीं हूं ये मेरा निजी मसला है। तो ये बात क्लियर थी, ये दर्शकों के ऊपर था कि वो कितना इन पर विश्वास करते हैं कितना नहीं करते हैं। तो यह पूरी स्पष्टता के साथ इंटरव्यू किया गया था। एक भी प्रश्न में ये नहीं था कि इनके दावों को सहमत होकर मैं पेश कर रहा हूँ। मैं हर प्रश्न को पूछ रहा था जो आपके जहन में है, जो मेरे जहन में है, और यूट्यूब ने दरअसल वो वीडियो हटा दिया है। और उसी इंटरव्यू में Biswaroop Chowdhury ने कहा था कि यह वीडियो हटा दिया जाएगा, आपका वीडियो ये इस पे नहीं रहेगा, और वो आज बारह तेरह दिन के बाद में हटा दिया गया।
मेरा मानना यह है कि उस इंटरव्यू की रिपोर्टिंग हुई है, लोगों ने रिपोर्ट किया है और बड़े स्तर पर रिपोर्ट किया है, तभी यूट्यूब ने उसे हटाने की कोशिश की है और हटा दिया है। अब देखना है कि यूट्यूब वापस मेरी अपील के बाद में क्या कहता है। अगर यूट्यूब अपनी कार्रवाई पर अड़िग रहता है तो बेशक वो रह सकते हैं, हम वापस भी अपलोड नहीं करेंगे, लेकिन जितने लोगों तक पहुंचना चाहिए था वो पहुंच गया। और उस इंटरव्यू के माध्यम से मेरा मतलब ये नहीं था कि मुझे विश्वरूप की बातों से सहमति है और मैं आप सबको उनसे सहमत करवाना चाहता हूँ, नहीं। आपकी मांग थी कि आप उनको लेकर आइए और मैंने प्रश्न उसी तरह से पूछे। मेरा कोई उनसे कोई निजी संबंध नहीं है, न कोई उनसे मेरी पैरेलल कोई बात होती है, नहीं। मैं एक इंटरव्यू करता हूँ, एक यूट्यूबर हूँ और मेरा काम है कि आपके जो प्रश्न हैं उनको गंभीरता से लिया जाए, जिनको आप सुनना चाहते हैं उनको मैं अपने चैनल पर बुलाऊं, यही कोशिश है। और उसी कोशिश में उनका इंटरव्यू किया गया था, अब हटा दिया गया है, तो क्या कर सकते हैं। फिर फिर भी हम किसी के बात से सहमत हों या नहीं हों, लेकिन किसी को अपनी बात रखने की जो स्वतंत्रता है, जगह है, वो हमें देनी चाहिए। वो अपनी बात कह सकते हैं। अगर वो ये आपको लगता है कि वो तो लोगों को गुमराह कर रहा है, मिसलीड कर रहा है, तो यह कोई एक व्यक्ति तय नहीं करेगा। सरकार को लगता है कि उनके दावों में कुछ नहीं है और वो दरअसल यूं ही झोला साहब डॉक्टरी की बातें कर रहा है, तो आप केस कीजिए। वो जो कह रहे हैं कि सरकार मुझसे आंकड़े मांगे, मैं देने को तैयार हूँ, वो ये दावा करते हैं कि वो स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन से मिले भी हैं, तो डॉक्टर हर्षवर्धन ने भी कोई उनको पुख्ता जवाब नहीं दिया, तो सरकार कार्रवाई कर सकती है। और हम जैसे यूट्यूबर हैं, उनके जो इंटरव्यूज़ कर रहे हैं उन पर कार्रवाई होना तो मेरे ख्याल से ठीक नहीं है। अगर सरकार को और संस्थाओं को ये गंभीरता से लगता है कि ये व्यक्ति मिसलीड कर रहा है, तो आप उन पर कार्रवाई कीजिए। वो जो तथ्य दे रहे हैं उनकी आप पड़ताल कीजिए। हम तो मेडिकल साइंस के विद्यार्थी हैं नहीं, हमारा काम सिर्फ और सिर्फ आमजन के प्रश्नों को पूछना है। वो जो ऑथेंटिक जांच है वो आप सरकार के स्तर पर, संस्थाएं अपने स्तर पर करें तो बेहतर होगा। तो मेरा तो यही कहना था कि इंटरव्यूज़ हटाने से कुछ नहीं होता है। किसी की बात को अगर लोग सुन रहे हैं, सुनना पसंद कर रहे हैं, और मैंने ये भी उनसे प्रश्न पूछा था कि देश के अंदर इतनी मौतें हो रही है, केसेस इतने तेज़ गति से बढ़ रहे हैं, उनको लेकर आपको क्या कहना है। कहने का मतलब ये है कि हर व्यक्ति जो उनसे पूछना चाहता है, उनकी बातों से, उनके दावों के बाद जो हमारे भीतर जिज्ञासा प्रकट होती है, वो उस इंटरव्यू में पूछा गया था। एक भी बात ऐसी नहीं थी कि उनके प्रति थोड़ा सॉफ्ट कॉर्नर हो और उनकी बातों से सहमत होते हुए आप तक पहुंचाना चाहता हूं, ऐसी कोई बात नहीं थी। लेकिन उसके बावजूद उस इंटरव्यू को हटाया गया है, वो भी वो भी बड़े स्तर पर रिपोर्टिंग के बाद। तो रिपील कर दिया गया है। हो सकता है कि यूट्यूब वापस उस वीडियो को पुनर्बहाल कर दे, लेकिन मेरे ख्याल से संभावना बहुत कम है, क्योंकि कोविड को लेकर जो निर्देश हैं वो काफ़ी सख्त हैं और उनकी पॉलिसी भी काफ़ी सख्त है। तो वो वीडियो हटा दिया गया है, इंटरव्यू हटा दिया गया है, जैसा कि अंदेशा था। और 10-12 दिन निकल गए थे तो मैंने सोचा था कि शायद नहीं हटाएंगे, लेकिन हटा दिया गया है तो क्या किया जा सकता है। लेकिन विश्वरूप चौधरी के जो दावे हैं जो उनकी बात है उनका जवाब भी हम इस यूट्यूब चैनल पर लेकर आएंगे। एक वायरस विज्ञानी हैं, उन वैज्ञानिक को मैं इस चैनल पर लेके आऊँगा, उनसे बात करूँगा और बिस्वरूप चौधरी के जो जो दावे हैं उनसे पूछेंगे कि इनकी सत्यता क्या है, इनका नीर क्षीर विवेचन इस चैनल के माध्यम से किया जाएगा। अब मुझे डर है कि YouTube उस वीडियो को भी ना हटा दे, क्योंकि वो तो दरअसल उनके दावों की पड़ताल की जाएगी। तो देखना होगा, आप इंतज़ार कीजिएगा, अगले माह वो वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।
और इंटरनेट में जो आपको दिखाई दे रहा है वो सारा कुछ सेंसर करके दिखाई दे रहा है। फॉर एग्जाम्पल ये जो इंटरव्यू अभी आप ले रहे हैं, मैं आपको बता दूं आज से पांच दिन छह दिन के अंदर ये इंटरव्यू ये सेंसर हो जाएगा, उड़ा देंगे, राइट, ताकि लोगों तक ये बात पहुंचे ना। इसी तरह से जो चीजें।
सब्सक्राइब कीजिए Kumar Shyam यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन भी दबाना न भूलें।